क्रिश्चनानंद राय की हत्या मुक्तार का बना अंद लगभग 61 साल का बाहुबली माफिया मुक्तार अंसारी मर चुका है मुक्तार के अंद के साथ ही उसके गुनाहों की लंबी चौडी केसों की लिस्ट में अब एक ऐसा भी केस है जो हकीकत में मुक्तार के अंद की सबसे बड़ी वज़ा माना जा रहा है मुकतार से जुड़ा ये केस था बीजेपी विधायक क्रिश्नानंद राय का हत्याकाण साल दो हजार पांच, एक के फोटी सेवें और चार सौर राउंड फाइव लगा था, शब बीस साल तक पूर्वानशल में गदर मचाने वाले मुकतार अंसारी पर वैसे तो 61 से ज्यादा आपराधिक मामले थे लेकिन साल दो हजार पांच में जिस तरह से बीजेपी विधायक क्रिश्नानंद राय के हत्या हुई उसने पूरे उत्तर प्रदेश को हिला कर रख दिया क्रिश्नानंद राय के हत्या इतने खौफनाक तरीके से हुई थी उस वक्त माफिया मुक्तार जेल में बन था लेकिने सत्याकान का मास्टर माइंड मुक्तार कुमाना गया मुक्तार के जेल जाने के बाद क्रिश्नानंद राय अपने उपर हमले को लेकर लापरवा हो गये थे 29 नमंबर 2005 गाजीपुर के करीमु दिन पुर इलाके रेके सेनाडी गाओं में एक क्रिकेट मैच का उदगाटन करने के लिए क्रिश्नानंद राय निकले शाम चार बजे के आसपास जैसे वो अपने गाओं गोटर लोट रहे थे तो बसनिया चटी पर उन्हें घेर लिया गया और AK-47 से अंधा धोंद फारिंग की गए करीब 400 राउंड गोलिया बरसाई गए क्रिश्नानंद राय समय छे लोग इस हमले में मौके पर ही मारे गए क्रिश्नानंद राय के शरीर से सरसथ गोलिया निकाली गई थी क्रिश्नानंद राय की हत्या सामान ने हत्या नहीं थी कहा जाता है कि हमलावरों में से एक हनुमान पांडे ने कृष्णा नंद राय की चुटिया काट ली थी बाद में उसी दोरान का एक आडियो सामने आया जिसमें मुखतार जेल से ही माफिया से बात कर रहे हैं और बता रहे हैं कि चुटिया काट ले हैं न्यूज 18 इंडिया एस आडियो के पुष्टि नहीं करता लेकिन इस आडियो से पता चलता है कि माफिया मुखतार क्रिश्णा नंद राय के हत्या के बाद कितना खुश था इस आडियो में मुखतार और अभैसन के बीच बात चीत हो रही है ऐसा दावा किया गया है इस हत्याकांड से पूरा पूर्वान्चल दहल उठा था और यही पूर्वान्चल दहल उठा था और वारदात मुखतार अंसारी के लिए काल बन गई और अंजाम यह हुआ कि वो कभी जेल के बाहर ही नहीं आ सका क्रिश्मेनन्द राय की हत्या के 19 साल बार लगभग 61 साल का माफिया मुखतार अंसारी मर चुका है बांदा में हार्ट अटेक के बाद हुई मौत पर भले लाग सवाल उठेंगे लेकिन जो लोग माफिया मुखतार के कोराम का शिकार हुए थे उनके लिए मुखतार की मौत तो होली और दीपावली बन कर आई है मुखतार अंसारी की मौत की खबर मिलने के बाद क्रिश्णानंद राई की पत्ली ने बाबा विश्योनात के दर्शन के और कहा कि आज उनके लिए हूली का तिवहार है क्रिश्णानंद राई की हत्या के बाद मौतार अंसारी दुनिया का बेताज बादशा बन चुका था 26 साल तक मौतार अंसारी ने पूरवान्चल में जम कर गदर मचा है पांच बार विधायक बना 65 से जादा आपराधिक मामले दर्श हुए जेल के अंदर रहते हुए भी जम कर पैसा कमाया और रुत्बा बढ़ाया मौतार अंसारी का नेटवर्क जेल में रहकर भी ठीक उसी प्रकार से चलता था जैसे जेल से बाहर रहकर यही कारण है कि साल 2005 से जेल के अंदर रहने के बावजूद मौतार के खिलाफ हत्या तथा अन्य गंभीर धाराओं के तहत अनेक मुकद में दर्ज हुए जाँच एजिंसियों का मानना था कि मुकतार जेल में रहते हुए भी अपने शूटरों और खास आद्मियों के माध्यम से इन वारदातों को अंजाम दिला रहा है यही कारण है पुर्वांचल में मुकतार की तूती बोलती थी कृष्णानंद राय के हत्या के आरोपी बने मुकतार अंसारी ने इस हत्याकांड को अंजाम क्यों दिया इसके पीछे भी आरोप पत्र में एक बड़ा कारण बताया गया था दरसल मुहमदाबाद सीट से लगातार अपजाल अंसारी चुनाव जीत दे आ रहे थे और इस बार उन्हें क्रिश्णानंद राय ने चुनावी शिकस्त दी थी और हार का ये सद्मा मुकतार और अफजाल अंसारी बरदाश्ट नहीं कर पा रहे थे आरोप है कि इसी को लेकर मुकतार अंसारी के इशारे पर क्रिश्णानंद राय के हत्या कर दी गई मुकतार अंसारी कानून के ऐसे चक्रवियों में फसा कि यूपी से लेकर पंजाब तक उसने जेल बदले और कई पैतरे आजबाए लेकिन तमाम पैतरों के बावजूद उसे सलाखों की कैद से आजादी नहीं मिल सकी और अखिर उसकी मौत होगी